हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं सुनीता कालरा और मेरे चैनल Sunita kalra Art में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे मूंगफली की सॉफ्ट वाली, बहुत ही सॉफ्ट, मुंह में घुल जाने वाली मीठी मूंगफली। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। एक कटोरी चीनी को हम वन फोर्थ पानी डालकर चाशनी बना लेंगे। गैस को पहले तेज आंच पर रखें, फिर हम उसको धीमी आंच कर लेंगे। इलायची कूट कर डाल दें। दो से चार छोटे इलायची को पीस कर उसके दाने इसमें डाल देंगे। बहुत ही स्वाद आता है इलायची से। आंच को थोड़ा तेज करके चीनी को पिघलने देंगे। इसको धीरे धीरे इस तरह से चलाते रहेंगे जब तक चीनी घुल जाए।
इस वीडियो में हम चाशनी बनाना सीखेंगे, गुजिया वाली, शक्करपारे वाली।
इसमें बबल्स आ गए हैं। चाशनी बनाते वक्त इस तरह से ये इसमें तार बनना चाहिए। ये पूरा झाग हो जाएगा और इसमें आंच को धीमा कर देंगे। चीनी पिघल गई है, अब हम आंच को धीमा कर देंगे और इसको थोड़ी देर पकाएंगे। इसके अंदर तार चलता हुआ नज़र आएगा। अभी दाना गिर रहा है, तार नहीं बना, ये थोड़ा सा गिरा। अभी इसको थोड़ा चला लेंगे, चेक कर लेंगे। ये देखो जल्दी जल्दी गिर रहा है इसमें। अब ये ये तार ये गिर रहा है, तार बन गया। ये ये दिख रहा है, दिखा ये तार, उस तार ये बना और हमारी ये चाशनी तैयार है। एक कटोरी मूंगफली, उसके दो दो पीसेस करके हम दाने ले लेंगे। बस इसको हम इसमें डाल देंगे। एक कटोरी चीनी और एक कटोरी मूंगफली के दाने। इसको हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। और जिस थाली में हमें उतारना है उसमें हम पहले घी लगाकर रख देंगे। इसको थोड़ा चला लेंगे। ये इस तरह पूरी झाग वाइट नज़र आएगी, इस तरह से ये सफ़ेद। अब ये जमने लगी है।
बस अब हम इसको इस तरह इसको उतार लेंगे। थाली में जिसमें हमने घी लगाया है उसमें इसको पलट देंगे। जल्दी जल्दी इसको इसे चलाएंगे।
ये चाशनी तोशे बनाने के, सांटे बनाने के, गुजिया के ऊपर लेयर चढ़ाने में काम आती है। बहुत ही इजी है बनाना।
थाली में हम इसको उतार लेंगे। ये पूरी वाइट हो जाए इस तरह से, और इसको अच्छे से फैला लेंगे। थाली को बिल्कुल फैलाकर सीधा कर लेंगे ताकि ये सारे दाने खुल जाएं, एक एक हो जाएं। अब हम इसको थोड़ा ठंडा कर लेंगे और ठंडा होने के बाद इसको खोल लेंगे। खुरपी की सहायता से इसको खोल लेंगे। ये इस प्रकार बन जाएंगे। इस तरह से सारे टुकड़े हम खोल लेंगे।
इसको हम चॉकलेट बनाते वक्त या आइसक्रीम बनाते वक्त भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
ये इस प्रकार बन जाएंगे। मीठी मूंगफली बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। बनाकर देखें एक बार और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं
वीडियो कैसा लगा।
धन्यवाद।